हेलो दोस्तों मेरा नाम है दुर्गेश मोवरिया तो दोस्तों आज की इस वीडियों में ने कुछ निया दिखाया जो मारा में गेट होता है जो हमारा मकान होता मकान के आगे जो में गेट का कि जो में शीडिया बनाते हैं उनका नाप कैसे निकला जाता है और उनको बनाने का तरीका होता हूँ क्या होता है और मतलब कुछ निया दिखाया मैंने यूटूब पर देखा कि में गेट का कि जो सीड़ा मनाते हैं एसी वीडियो यूटूब पहले नहीं डिली हुई है मैं आप लोगों को अच्छे तरीके समझा के बता दू कि में गेट का आके जो सीड़ा लगती है उनका नाप कैसे निकाला जाता है बिल्कुल एजी तरीके से और क्या कि आपको नहीं करनी चाहिए में गेट का के जो शीड़ा लगते समय तो चले दोस्तों आज की आप देख सकते हैं यह मैंने फ्रेंट्स पहले जुगाड कर रहा चड़ने के लिए लेकिन अभी जुगाड को अटाएंगे यहां प्रोपर सीडिया बनाएंगे इटो की सीडिया कैसे बनाते हैं और इन सीडियों का नाप कैसे निकला जाता है मैं आपको बताऊंगा आप वी है अच्छे से नाप के दिखा देता हूं कि यह पर हाइट कितनी है इसकी तो आप देख सकते हैं यह पर आप रोक्स हैं अदेख सकते हैं यह पर मैंने बिल्कुल भी बोड़ भी जूट नहीं बोल रहा हो इधर दिखा ना आप फिता ना नीचे जमीन के ठीका हुआ है और हो कि यहां तक हमारी 35 इंच घृट है ठीक है किंवरे दू ला जाओ तो रहे पर 30 इंच है अब सीडियों का नाप किसे निकालेगे कितने सीडिया एगी और कितने इंच थोकर कर रहे इसके अंदर तो हमारे पास 35 इंच है तो हमसाद का बाग ने कितना है हम सिटार्ट कर लेते हैं तो पहली पर डिसकते हो मैने यहाप साथ इंच पर निशान कर दिया है यहाप आप दिख सकते हो निए साथ इंशाल खूड 15 लएंहां पर यहां से आपको मेरा नहें से आपको वहाँ सा इंस पर निशाल करों ठीक है यह मारे से हम जबगी ठीक हैं और यहां से यह वापीस नाड़ेंगा यह हमारी दो सिड़ी हो गई ठीक है और फिर बाद में हम वापिस यहां से लेके यहां वापिस एक एक निशान और कर लेंगे यह हमारी चार सिड़ी होगी ठीक है और अब हम यहां पर एक और निशान कर लेंगे साथ इंच पर मैं आपको करके बताऊंगा आप यूडियो में बने रहे हैं तो मैं यहाँ पर एक निशान और कर लेता हूं 7 उशति एंश का तो मैं यहाँ पर एक और आप כुंछ सब्सक्ठी होगी तो हमार में सब्सक्राइए और हम तो मैंने आपको प्रेक्टिकल भी बता दिया और इसका नाप राठोड़ी में कैसे निकालते हैं आपको पता चल गया होगा ठीक है तो अब मैं लोग जो पहली सीडियू होती है उसको कैसे लगा जाता है और जो इसके लंबा है यह कितनी रखे हैं ठीक है यहां तो ठीक है हम वारे पास फांस सीडिय ठीक है अब जो पेडी होती जो यह चोड़े होती है इदर आप देशाकते हैं इनच कि किरकें तो इसलिए हम इसको यह नहीं से निसके हैं और वेसे हम जो हमारा जो हमारी सीड़े होती है जो हमारी चछत के ऊपर जाने वाली सीड़े हो तुम उसके अदर रहें हम सिर्फ 10 इंच की चाल रखते हैं लेकिन यहां पर जो हम थोड़ी मैं लो चाल को बढ़ाएंगे कि हमारा रोज का उतरना चड़ना होगा तो मैं लो पेर अच्छे से मतलो यूं बिल्कुल अच्छे से टिक जाना चाहिए मारा तो हम इसके अंदर क्या करेंगे लिए हैं तो पांच इंटू बारा कितना होगा कितना होगा बारा लगा साथ साट होगा थीग कहें तो यहां पर पना साट हो जाएंगे तो हम यहां से लिके यहाँ से थोड़ा दूर जाके उधर दिखाना अच्छे से तूर जाके दिखा उदर चले जाओ गया तो हम यहाँ पर इसी देख सकते हैं आप साड़ींच कर दिखाना यह भाइब हमेरा इख अब यहां से स्टार्ट करएंग cancer वहां से स्टार्ट होगी हमारी सिड्टी है यहां से स्टार्ट होगई यहां से कितना उपर रखे रखे रिजे परत्म सिड़्ी यह समझने कि यह समझने कि यह समय समझने कि यह बाद में तो बाद में तो सारी शीट्ट के लेवल में तो नीचे नीचे वाले सिड़ी को लास्ट निशान यहां से आपको लेवल पाइब लेना है यहां से और यहां से लेवल पाइब लेना और वहां पर आपको लेवल निकालना निकालना ठीक है यहां से आपको लेवल लेवल निकालना तो आपको परतम सिड़ी को चाहिए 7 इं मीलो पर्टम सिध्य आपको लगा लेने हैं चाहे सबसे गलत करना यहां से तो बिल्कुल गलत पड़ जाएगा वह आपके सारी सीध्य बेकार हो वहाँ पर उस निचे निचे वाले निसान से आपको यहां से लेषर मेना के यहां पर आप इसके लेवल को से आपको लेवल निका लेना ठीक है तो यह process करते चाना और जाना अधिस मेन आपधायाएँ मैंने बना दी है इदा रिख सकते हो सड़ेटे आपको देख रही हो कि मैंने नाभ बिल्कुल हुए है कल मैं फ्रेंट्स वीडियो नहीं बना पाया इनके लाई उनके घ्राइब सकूर तो बिल्कुल मैंने आपको बताई तो यह सीड़ी दो तीन शीड़ी चार और यह पांच फिक है ठीक है तो प्रेयर आपको बिद्सक्राइब हैं आप देख सेक्ते हो यह जो हमारी 12 इंच यह और यह वाली भी 12 इंच की एंच किया है तो हमारे पास 5 हैं मैंने सब्सक्राइब हो दो हमारे इसको स्टार्ट किया है ठीक है अगर आपको 12 इंच की रखनी है इसलिए और बाकी मैंने इसको चेंज खिया था तो आप देशकते हो हैं, कि मैंने साथ इंच का लिया था तो इ Dare poquito मेने चेंच मे लिए जी हिए चेंच किया था टो कोई बड़ी बात न है यह बती सिर्ड़ करने इस और और 6 सी और पर हमारे कि यहं चार इंच बच गया यहां पर यहां पहांपर अब यहीं देख हमारे पास इक चार इंच यहां पर बच गया है चार इंच पडिए पाड़े इस श्रेटी में भी एक इंच घुन कर दिया इसमें भी एक कंदिया विए न divul था एक इंस किया हम कर दिया तो एक सीडी ऑाध हो कि ऊरुकरна चार फिर नहीं नहींग कम किया इसलिए क्ड़रह पर इसलिए इसलिए बचाई क्योंकि यह ठोकर भी रखना जुरूरी था इसलिए इसलिए भी मैंने चेंज किया और बाकि आप देख सकते हो यह नाप वह का वह है पैतिस पैतिस इंच पे आए गाए यह यह थर्टी फाइव इंच है फ्रेंट्स आप देख सकते हो इदर 35 का निजला कोन आप देख सकते हैं पैतिस इंच कुछ भी चंज नीकिया मैंने वह यह बाकी और इसको इस चेďर के लेवल कर लिये था कर लिया कर लिया कर लिया तो यह जी आपको यहाँ नो-इंच की यहांसा अपको प्रती कोई पर देंगे मिटी कांकर वोगारा कुछ बहारेंगे की सरसे कोई मतलब नीए यह मारी कुम लागते कि च्छा इन्च की श्याइंच के लेवल में और इस इस से हम यहां आप लेंगे तो अगली सिटी बनाएंगे यहीं सिटी लेवल में होगी इस से आपको कुछ मतलब नहीं है यहां से कोई कितना भी बच्चे क्योंकि यह तो जमीन है फ्रेंट से उबढखापड होती रहती तो कुछ भी बचे उससे कोई मतलब नहीं है अब अब हमको इस सीडी से यहां से नाप लेना चाहिंच ठीक है अगर आपके आपके मर्जी फ्रेंट साप पाँ चैंच भी रख सकते हो चैंच चैंच की थोकर रखता है दो Как이지 छो के यहां से मिलती या इस पोजिशन में मिलती तो यह धो-कर रखना जरूरी था कि मेहनगेट की डाय कोई सामने पूरी मलो सीडी यहां से आगे इसी यह निकल जा झाती इसलिए यहां इस निन बाद में इस प्रक्रि सोचा कि यहां प्ष सकते हो कोई बड़ी बात नहीं बनाना और अगली साइड बनाना तो आपको अच्छे तरीके से समझा के बताऊंगा फ्रेंट्स में कि फ्रेंट्स कल बारिस बहुत ज्यादा तेज आ रही थी इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई थी तो उम्मेद करता हूं दोस्तों वीडि और उपर मारा चार इंच बच गया तो कोई बड़ी बात नहीं आप सीख जाओगे अगर आपके अंदर जुनूर है मैंनेज करने के लगानत आप आराम से सीख जाओगे सीडिया बनाना अगर फिर भी आपको कोई डिकेत हो फ्रेंट्स आप मुझे कमेंट करना मैं आपके क कमेंट का जवाब दूँगा